स्वागत है बच्चों, मेरा नाम टी सोनी है। मैं टी एस एम एस मिरदोडी में हिंदी अध्यापिका के रूप में कार्यरत हूँ। तो फिर बच्चों, हम आज का अपना हिंदी सीखने के दूसरे सदन में चलते हैं। पिछले सदन में हमने हिंदी वर्णमाला में से कुछ अक्षर सीखे हैं। वह अक्षर है अम, अह, द, ढ, ठ और व। तो आज हम उन अक्षरों से संबंधित अभ्यास पत्र करेंगे। तो फिर चलो आगे बढ़ते हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ पे रिक्त स्थान की पूर्ति सही अक्षर से कीजिए। पहला वहाँ पे एक चित्र दिया गया है, उस चित्र को आप ध्यान से देखें और उस चित्र से आने वाला शब्द को रिक्त स्थान में आप लिखिए। चित्र में क्या दे दिया है बच्चों? हाँ, वक। वक का चित्र है। तो वहाँ पे उस रिक्त स्थान में कौन सा अक्षर आना चाहिए? हाँ, बहुत खूब, वा से वक। उसका उत्तर है वा से वक। अभी हम दूसरे चित्र की ओर बढ़ते हैं। आपने पहचाना ये चित्र किसका है? हाँ, बहुत खूब, यह चित्र अंगूर का है। अंगूर, अम से अंगूर। रिक्त स्थान में कौन सा अक्षर आएगा? उसका उत्तर देखो, अम। अम से अंगूर। बहुत खूब बच्चों, अभी हम तीसरे चित्र की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे चित्र में क्या दिया गया है? हाँ, बहुत खूब, ढपली। ढपली, ढा से ढपली। तो रिक्त स्थान में कौन सा अक्षर आएगा बच्चों? याद करो। हाँ, बहुत खूब, उसका उत्तर देखो, ढ से ढपली। अभी चौथा चित्र क्या है बच्चों? चित्र में पहचाने आपने? हाँ, बहुत खूब। क्या है? दरवाज़ा। द से दरवाज़ा। तो रिक्त स्थान में कौन सा अक्षर आएगा? याद आया आपको? समझ में आया अक्षर कौन सा आएगा? चलो इसका उत्तर देखते हैं। देखो अभी द से दरवाज़ा, रिक्त स्थान में द अक्षर आएगा। अभी हम दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अक्षर को चित्र से जोड़िए। यहाँ आपको कुछ चित्र दिए गए हैं और उनके आगे कुछ अक्षर और शब्द दिए हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको रेखा की सहायता से उनकी जोड़ी बनाना है। तो पहला चित्र कौन सा है बच्चों? वन। दूसरा प्रातः, तीसरा दवाई, चौथा ढक्कन। तो उनके आगे दिए गए शब्द और अक्षर देखो बच्चे लोग।
द से दवाई, व से वन, ढ से ढक्कन, अह से प्रातः। तो आपको क्या करना अभी समझ में आ गया? हाँ, इन चित्रों को इन शब्दों और अक्षरों से आपको जोड़ी बनाना है। तो इसका उत्तर हम यहाँ पे देखते हैं। देखो यहाँ पे ध्यान से, व से वन, प्रातः, अह से प्रातः, दा से दवाई, ढ से ढक्कन। एक बार और ध्यान से चित्र की ओर देखो ताकि आप कभी भी अभी इन अक्षरों को और शब्दों को ना भूले और आप जो भी पढ़ रहे हैं उसको अपने उत्तर पुस्तिका में ज़रूर लिखें। तो अभी हम तीसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो शायद आपको चित्र देखते ही प्रश्न समझ में आ गया है। हाँ ठीक है, मैं फिर भी आपको प्रश्न एक बार पढ़ के सुनाती हूँ। चित्र को देखो और सही वर्ण पर गोला लगाओ। तो बच्चों, यहाँ पे जो चित्र दिया गया है वो कौन से अक्षर से बनता है, उस अक्षर पर आपको एक गोला लगाना है। तो पहले आप चित्र को पहचानो, क्या है चित्र, वो किसका चित्र है, याद आया आपको? हाँ, बहुत खूब। ठप्पा। ठप्पा कौन से अक्षर से बनता है? ठ से ठप्पा। तो आपको गोला कहाँ पे लगाना है, समझ में आया? एक बार इसका हम उत्तर देख लेते हैं। देखो कहाँ पे इसको गोला लगाया गया है। हाँ, ठा अक्षर पर इसको गोला लगाया है। तो आगे के भी चित्र इसी तरह हमको करने चाहिए। चलो दूसरे चित्र की ओर बढ़ते हैं। पहचाना ये किसका चित्र है? हाँ, अंडा। अम से अंडा। इसका उत्तर देख लो कहाँ पे गोला लगा है। बहुत खूब, बहुत खूब बच्चों। अभी तीसरे चित्र की ओर बढ़ते हैं। ढ से ढक्कन। तो कहाँ पे गोला लगाना है आपको, किस अक्षर पर, बोलो एक बार। हाँ, ढ। इसका उत्तर देख लो एक बार। ढ से ढक्कन। बहुत खूब बच्चों। अभी हम चौथे चित्र की ओर बढ़ते हैं। इस चित्र में क्या दिया गया है, पहचाना आपने? बहुत खूब। व से वन। तो गोला कहाँ पे लगाना चाहिए? व अक्षर पर लगाना चाहिए। देखो इसका उत्तर देखो, बहुत खूब बच्चों, आपने सही किया है। अभी और एक चित्र की ओर बढ़ते हैं। क्या है इस चित्र में, पहचाना आपने? हाँ, दवाई। दवाई शब्द किस अक्षर से बनता है, याद आया आपको?
हम्म द से दवाई। तो कहाँ पे आपको गोला लगाना है, इसका उत्तर देख लो। हाँ, द अक्षर पर आपको गोला लगाना है। बहुत खूब बच्चों, आप सबको जो जो भी अभ्यास पत्र में दिया गया है अच्छी तरीके से समझ में आ गया ना। तो आप लोग इस अभ्यास पत्र में जो भी दिया गया है एक बार उत्तर पुस्तिका में लिख लो और उसका अभ्यास भी करो। और आपको एक छोटा सा गृह कार्य भी है, इन अक्षरों से और कोई भी शब्द बन सके तो उसको इकट्ठा करके अपने पुस्तक में लिखना ना भूले। धन्यवाद बच्चों।